Bihar में बाढ़ के बीच अपनी राजनीतिक जमीन तलाशते राघोपुर पहुंचे नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav का बड़ा बयान सामने आया है। तेजस्वी ने कहा कि दो तीन महीने में नीतीश की सरकार गिर जाएगी। कोरोना और बाढ़ का दंश झेल रही जनता के बीच आज Tejashwi Yadav पहुंचे। लंबे अंतराल के बाद अपने विधानसभा क्षेत्र राघोपुर पहुंचे तेजस्वी ने अपने बयान से सबको चौंका दिया। उन्होंने राघोपुर की जमीन से नीतीश के सरकार के गिरने का दावा किया। तेजस्वी Patna की ओर से अपनी कार सहित नाव पर सवार होकर ही राघोपुर दियारा पहुंचे। इस दौरान उन्होंने गंगा नदी की वजह से दियारा में हो रहे कटाव का जायजा लिया। इसके बाद बिहार सरकार पर हमला बोलते हुए कहा कि द्वेष की भावना से इस इलाके में विकास का काम धीमा हो गया है। अब सवाल यह उठता है कि आखिर किस आधार पर Tejashwi Yadav ने ये बयान दिया है? क्या अंदर खाने कोई खिचड़ी पक रही है? फिलहाल आपको बता दें कि नेता प्रतिपक्ष दो सौ चार दिनों बाद शुक्रवार को अपने विधानसभा क्षेत्र राघोपुर पहुंचे। जनता के बीच तेजस्वी ने कहा कि दो तीन महीने रुक जाइए, सरकार गिरने वाली है। अब इस पर सत्ता पक्ष क्या कहता है, इसका इंतजार किया जा रहा है।
सब ठीक हो गया बउआ तोर वाला ले लेलथिन बउआ। अरे गिरा ही ना हाँ हाँ आब ना आब ना आब ना महानंद आब ना आगे। छोटका है, पांचों भाई में छोट है। ठीक ठीक। शिवजी राय ना ना ना
ई बेटवाला ना ताकता थे, ई हमर बेटा है, पढ़ लिख के ऐसे बैठल है।
सरकार
बस दो चार लोग को बुलाओ।
बस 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 बस
बताओ कटाव
बुजुर्ग लोग
घर धरा है।
और दूरे से रहिए, दूरे से रहिए।
हाँ। और आखिरी काम कब हुआ था? अभी काम हुआ था अठारह में। हाँ?
ये सर
सरकार
वो गरीब के बोल सुन लियो।
उसके बाद नहीं
राघोपुर क्षेत्र
दो हजार अठारह के बाद नहीं नहीं कुछ नहीं। हम लोग सत्रह में जो पास किए थे वही
राघोपुर क्षेत्र और वह जे बिलट रहल हन।
Latest खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल नेशन भारत को Subscribe करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि कोई खबर छूट न पाए।